दोस्तो खाना खाने के बाद सीने में जलन की समस्थे से कई लोग परिशान रहते हैं असल में हम जो खाना खाते हैं उसका सही तरह से पचना बहुत जरूरी होता है पाचन की परिक्रिया में हमारा पेट एक ऐसे ऐसीड को बनाता है जो खाने को पचाने में मदद करता है लेकिन कई बार ये ऐसीड आवशक्ता से अधिक मातरा में बन जाता है जिससे सीने में जलन मैशूस होती है तो दोस्तों आईए जानते हैं इसके कुछ घरेलू उपाए जैसे नमबर एक अधरक अधरक इस समस्या में बहुत कारगर साबित होती है खाना खाने के बाद अधरक चबा कर खाएं या अधरक की चाय बना कर आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं नमबर दो मुलैठी में कई अरुवेदिक ततो होते हैं जो सीने की जलन से तुरंत आराम दिलाती है इसकी जड़ों को पीस कर इसका चोन बनाएं और नियमित रूप से इसका सेवन करें नमबर तीन तुलसी तुलसी के प्राकर्टिक गुनों से कौन वाकिफ नहीं है तुलसी कई बीमारियों का इलाज है केवल सुबह उठकर तुलसी के कुछ पत्तों को चबा लीजिए इससे आपका पेट दिन बढ़ ठंडा रहेगा और गैस या जलन की शिकायत भी दूर रह करता है दिन में अगर दो बार नीमू का रस काले नमक को मिला कर पिए तो इससे बहुत जल्द आरा मिलता है नमबर पांच मूली मूली का सेवन या मूली के रस का सेवन करने से भी इस समस्या में काफी आरा मिलता है नमबर छे नारियल आप दिन में एक बार नारियल के पान पिलिए नीचे दिये कमेंट बोक्स में जुरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद